करनाटक विधान सभा चुनाओ 2023 के रुजान में कॉंग्रिस को पूर्ण बहुमत मिल रहा है जिसके बाद कॉंग्रिस का करनाटक में सरकार बनना तय है मुख्य मंत्री भुपेश बगेन ने करनाटक चुनाओ के रुजानों के बाद भाजपा पर बड़ा प्रहार करती हुए ट्विट किया है कि बजरंग बली जी के गदे का कड़ा प्रहार भ्रष्टाचारी भाजपा की हो रही हार मुखे मंत्री ने कहा कि करनाटक के नतीजे बिलकुल उम्मीद के अनुकूल है मोदी जी ने खुद को आगे रख कर वोट मांगा था तो यह मोदी जी की हार है बजरंग बली जी का गदा भरष्टा चारियों के सिर पर पड़ा और भाजपा सरकार वहां से निपट गई जगा सारे टेलिविजन में नडड़ा जीख फोटो लगने लग जाए दूसरी बात यह है कि भारती जनता पार्टी के लोग फिर मोदी के जगए योगी योगी करने लगे बुल्डोजर की बात करने लगे और भारती जनता पार्टी के नेताओं से पहले हमारे अरुन साओ जी को पता चल गया था तभी बोले कि हम यहां उत्तर पते इसकी तरह यहां भी बुल्डोजर चलाएंगे तो उनको पता है कि अब मोदी जी का जादू समाप्त हो गया है तभी अरुन साओ जी लगातार योगी योगी करने लगे थे बुल्डोजर की बात करने लगे थे तो आज जो सफलता मिली उसमें हमारे राष्टी अध्यक्स खडगे जी पूरध्यक्स सुनिया जी पूरध्यक्स राहुल जी प्रयंका जी सबको बधाई साथ ही जो इस्टेट लिडर्सीप है उनको भी बधाई और उहां के जो कार करता है उनको भी बहुत बधाई कि ऐसे समय में जब भाद्वी धुरूई करन करने के कोशिच लगातार भाद्टी जनता पार्टी लोग कर रहे हैं करनाटा के जनता ने फैसला दिया है और उस फैसले से इस पाश्ट हो गया है कि बजरंग बली है कांग्रेस के साथ बजरंग बली अन्याई अत्याचारी के पर ही कड़ा पहार करते हैं तो गदा है वो ग्रहकाचारी के सीर्पी गिरेगा